हेलो दोस्तों, मैं सुनील कुमार सिंह, मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आप सब कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और माँ सरस्वती की कृपा आप पर बनी रहे। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। आज के वीडियो में bhartiya rajvyavastha का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप पूरा वीडियो को देखिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरा वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो आंसर होगा सच्चिदानंद सिन्हा। दूसरा क्वेश्चन नंबर, भारतीय संविधान के लिए मसौदा तैयार करने वाली समिति का अध्यक्ष कौन था? तो आंसर होगा डॉक्टर बी आर अंबेडकर। चलिए तीसरा क्वेश्चन नंबर देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन नंबर, भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा कहा गया है? तो आंसर है प्रस्तावना को उसका आत्मा कहा गया है। ठीक है। चौथा क्वेश्चन नंबर, किस वर्ष भारत एक प्रभु संपन्न प्रजातांत्रिक गण गणराज्य बना? तो आंसर होगा 1950 ईस्वी में। ठीक है। अगला क्वेश्चन पांचवा नंबर, विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान किस देश का है? तो आंसर होगा भारत का। छठा क्वेश्चन नंबर, भारत में सर्वोत्तम माना गया है किसको? तो इसका आंसर है संविधान को। ठीक है। सातवां क्वेश्चन नंबर, संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? तो आंसर होगा राज्यों का संघ। आठवां क्वेश्चन नंबर, संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान के संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? तो आंसर होगा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। ठीक है। अगला क्वेश्चन नौ नंबर, भारतीय संविधान कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? तो इसका आंसर होगा एकल नागरिकता। दस नंबर क्वेश्चन, प्रेस की स्वतंत्रता किस अधिकार में निहित है? तो आंसर है भाषण स्वतंत्र। ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर ग्यारह नंबर, भारत के किस राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है? तो एकमात्र राज्य है उसका नाम है गोवा। तो इसका आंसर क्या होगा? गोवा। बारह नंबर क्वेश्चन, भारतीय संसद के कितने अंग हैं? तो आंसर है तीन। तेरह नंबर क्वेश्चन, राष्ट्रपति चुनाव संबंधी मामले किसके पास भेजे जाते हैं? तो आंसर होगा उच्च न्यायालय में भेजे जाते हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन, भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था। तो आंसर होगा संविधान सभा द्वारा। किसके द्वारा किया गया था? तो संविधान सभा के द्वारा किया गया था।
ठीक है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन, बिहार से राज्यसभा के लिए कितने सदस्य निर्वाचित होते हैं? तो इसका आंसर होगा सोलह सदस्य। ठीक है। सोलह नंबर क्वेश्चन, किस संशोधन से समाजवादी धर्मनिरपेक्षता तथा राष्ट्र की एकता एवं अखंडता शब्द भारतीय संविधान में जोड़े गए हैं? तो इसका आंसर होगा बयालीसवां संविधान संशोधन। सत्रह नंबर क्वेश्चन, भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राजतंत्र की सिफारिश की थी, कौन किया था? तो इसका आंसर होगा बलवंत राय मेहता समिति ने त्रिस्तरीय पंचायती राज राजतंत्र की सिफारिश की थी। अठारह नंबर क्वेश्चन, पंचायती राज्य प्रणाली में ग्राम पंचायत का गठन होता है किस स्तर पर? तो ये ग्राम स्तर पर ही होता है। अगला क्वेश्चन उन्नीस नंबर, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जनजाति के लिए राष्ट्रीय आयोग का प्रावधान है? तो इसका आंसर होगा तीन सौ अड़तीस ए में। ठीक। बीस नंबर क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों द्वारा प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में दिए जाने का प्रावधान है? तो आंसर होगा अनुच्छेद 350। तो इक्कीस नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान भारत का वर्णन किस रूप में करता है? तो आंसर होगा राज्यों का संघ के रूप में करता है। ठीक है। बाईस नंबर क्वेश्चन, भारत के संविधान का भाग तीन संबंधित है किससे? तो आंसर होगा मूल अधिकारों से। तेईस नंबर क्वेश्चन, संविधान के अनुच्छेद सत्रह और अठारह में व्यवस्था है किस चीज़ का व्यवस्था है? तो आंसर होगा सामाजिक समानता का। ठीक है। चौबीस नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है? तो आंसर होगा अनुच्छेद सत्रह। पच्चीस नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के नीति निर्देशक तत्व का उल्लेख है? तो आंसर होगा अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन। ठीक है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन, दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवरण संविधान के किस अनुसूची में दिया गया है? तो इसका आंसर होगा दसवीं अनुसूची में दल बदल के, के लिए दिया गया है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान की अनुसूची में से कौन सी एक राज्य के नाम की सूची तथा उसके राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा देती है? तो आंसर होगा पहली अनुसूची। ठीक है। अट्ठाईस नंबर, भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची परिवर्धित हुई, तो आंसर होगा प्रथम संशोधन द्वारा। ठीक है। उनतीस नंबर क्वेश्चन, राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के पश्चात राज्य और संघ शासित क्षेत्रों की संख्या क्रमशः कितनी थी? तो चौदह और पाँच थी। इसमें चौदह राज्य था और पाँच केंद्र शासित प्रदेश था। तीस नंबर क्वेश्चन, कितने वर्ष तक लगातार देश के बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है? तो इसका आंसर होगा सात वर्ष तक। अगर सात वर्ष तक देश से बाहर रहेगा तो उसकी नागरिकता समाप्त हो जाएगी। इकतीस इकतीस नंबर क्वेश्चन, भारतीय संघ के आधिकारिक भाषा के रूप में संविधान द्वारा किसे मान्यता प्राप्त है? तो आंसर होगा हिंदी। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर बत्तीस, देश में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा कब की गई? तो इसका आंसर होगा 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ। तैंतीस नंबर क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति करता है? तो इसका आंसर होगा अनुच्छेद तीन सौ बावन में। ठीक, चौंतीस नंबर क्वेश्चन, आंतरिक अशांति के आधार पर अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति द्वारा किया गया है? तो इसका आंसर होगा सिर्फ एक बार, एक बार किया गया है। ठीक है, पैंतीस नंबर क्वेश्चन, भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुआ था? तो आंसर होगा 1906 ईस्वी में। छत्तीस नंबर क्वेश्चन, सांसद के दो क्रमिक अधिवेशन के बीच अधिकतम कितने समय अंतराल की अनुमति है? तो दो अधिवेशन के बीच में सिर्फ छः माह का अंतराल होता है। ठीक है, सैंतीस नंबर क्वेश्चन, कार्यकाल पूर्ण होने से पहले भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से कौन हटा सकता है? तो आंसर होगा सांसद द्वारा महाभियोग लगाकर, संसद द्वारा महाभियोग लगा करके उसको हटाया जा सकता है। ठीक है, अड़तीस नंबर क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपति की मर्जी तक कौन अपने पद पर रह सकता है? तो इसका आंसर होगा राज्यपाल। ठीक है, उनचालीस नंबर क्वेश्चन, तिहत्तरवां संविधान संशोधन संबंधित है। आंसर होगा पंचायती राज प्रणाली से। ठीक, चालीस नंबर क्वेश्चन, पंचायती राज संस्थाओं के लिए उत्तरदायी है कि कौन कराएगा इसको कौन नहीं कराएगा, तो इसके लिए पंचायती राज संस्थाओं के लिए उत्तरदायी है राज्य का निर्वाचन आयोग। ठीक है, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद।